Hello DJ lessons from the house of Navankur में आप सभी का स्वागत है। कक्षा छः, विषय विज्ञान, अध्याय चार, वस्तुओं के समूह बनाना। बच्चों, समूह शब्द को आप पहचान लें। मैं आपको समूह शब्द की परिभाषा समझाने का प्रयास कर रहा हूँ। समूह यानी एक साधारण सी बात हम ध्यान में रख लें कि जैसे लकड़ी के बने वस्तुओं का समूह बनाना है तो लकड़ी से जो वस्तुएँ बनती हैं, उनके नाम लिख देंगे तो ये लकड़ी से बनी वस्तुओं का समूह हो जाएगा। जैसे लकड़ी से बनी वस्तुएँ, कुर्सी है, टेबल है, दरवाजे हैं, खिड़कियाँ हैं, पलंग है, बड़े-बड़े अलमारियाँ हैं, ये सब लकड़ी से बनते हैं, इसलिए ये लकड़ी से बने वस्तुओं का समूह बन जाएगा। अब हम पाठ को देखें। हमारे भोजन तथा वस्त्रों में बहुत अधिक विविधता है। हर स्थान पर इसी प्रकार की विविधता वाली अनेक वस्तुएँ हैं। हम अपने चारों ओर कुर्सियाँ, बैलगाड़ी, साइकिलें, खाना पकाने के बर्तन, पुस्तकें, वस्त्र, खिलौने, जल, पत्थर तथा अन्य वस्तुओं को देखते हैं। हम इन सभी वस्तुओं को देखते हैं, इनकी आकृतियाँ भिन्न होती हैं, इनके रंग भिन्न होते हैं और इनके गुण भी भिन्न भिन्न होते हैं। अपने चारों ओर देखिए तथा गोल आकृतियों वस्तुओं को पहचानिए। गोल यानी जिसकी आकार गेंद जैसा हो, गोल हो। जैसे हम रिंग की बात करें, हम फुटबॉल की बात करें, हम रबड़ के गेंद की बात करें, हम छोटे-छोटे कंचे की बात करें, हम सेब की बात करें, हम संतरे की बात करें, हम कद्दू, तरबूज, खरबूज की बात करें, ये सभी गोल आकृति के होते हैं। तरबूज, सेब, कद्दू, बैगन, तरबूज, खरबूज ये खाद्य पदार्थ होते हैं। दूसरी ओर रबड़ की गेंद, फुटबॉल, कंचे ये गोल होते हैं लेकिन अलग होते हैं। घड़े का भी आकार गोल होता है। उस घड़े में हम पानी भरते हैं और पानी को पीने के लिए काम में लेते हैं। तो एक तरह से हम चर्चा करें कि गोल वस्तुओं की तो ये सभी गोल वस्तुओं में आ जाती है। बच्चों, इसी तरह से प्लास्टिक से बने वस्तुओं की चर्चा करें। आप सभी जानते हैं कि प्लास्टिक से बाल्टियाँ बनती हैं, प्लास्टिक से लंच बॉक्स बनते हैं, प्लास्टिक से खिलौने बनते हैं, प्लास्टिक से पाइप बनती है, प्लास्टिक से बर्तन भी बनते हैं। तो ये सभी प्लास्टिक से बनी वस्तुओं का समूह होता है। बच्चों, हमारे चारों ओर की वस्तुएँ एक अथवा एक से अधिक पदार्थों से बनी होती हैं। ये पदार्थ कांच, धातु, प्लास्टिक, लकड़ी, रुई, कागज़, पंख तथा मृदा के हो सकते हैं। यानी कहने का मतलब यह है कि जब वस्तुएँ एक या एक से अधिक पदार्थों से बनी होती हैं तो यह वस्तुएँ पदार्थ कांच के भी हो सकते हैं, धातु के भी हो सकते हैं, प्लास्टिक के भी हो सकते हैं, लकड़ी के भी हो सकते हैं, रुई के, कागज़ के और मृदा आदि के भी हो सकते हैं। इसी प्रकार बच्चों, आगे बढ़ें और आगे देखें सारणी चार दशमलव एक। चार दशमलव एक में भी दो कॉलम हैं, वस्तुएँ और पदार्थ जिनसे ये बनी हैं। प्लेट इस्पात, कांच और प्लास्टिक से बनी होती है। प्लेट अन्य धातुओं से बनी, बनते हैं, जैसे एल्युमिनियम से भी बनते हैं, चांदी के भी बनते हैं, तांबे के भी बनते हैं, कांसा के भी बनते हैं। पेन प्लास्टिक का बनता है, धातुओं का बनता है। इसी तरह से आप सारणी चार दशमलव दो देखेंगे। समान पदार्थ से बनी वस्तुएँ इस प्रकार हैं। इस सारणी में भी दो कॉलम हैं, पदार्थ और इन पदार्थों से बनी वस्तुएँ। लकड़ी से बनी वस्तुएँ, कुर्सी, मेज, हल, बैलगाड़ी और इसके पहिए। कागज़, पुस्तकें, नोटबुक, समाचार पत्र, खिलौने, कैलेंडर।
और कागज़ से ही खाते, वही खाते भी बनते हैं। चमड़े से आपके जूते बनते हैं, आपकी बैग बनते हैं और चमड़े से ही गर्म कपड़े भी बनाए जाते हैं जिनको हम सर्दियों में पहनते हैं। प्लास्टिक, जैसे आपने इसी पार्ट में पहले पढ़ा कि प्लास्टिक से हम खिलौने बनाते हैं, लंच बॉक्स बनाते हैं, बाल्टियाँ बनाते हैं, जलपात्र बनाते हैं, पाइप बनाते हैं, तो यह सब प्लास्टिक से बने वस्तुएँ हो गई। रुई से बनी वस्तुएँ, रजाई, गद्दे, तकिया आदि ये रुई से बने वस्तुएँ हो गई। अब चार दशमलव दो को समझने का प्रयास करेंगे। पदार्थों के गुण। क्या आप कभी यह जानने का प्रयास किया है कि गिलास कपड़े का क्यों नहीं बनाया जाता? अध्याय तीन में कपड़े के टुकड़े के साथ जो प्रयोग हमने किया था उसे याद कीजिए और ध्यान में रखिए कि हम गिलास का उपयोग सामान्यतः द्रवों को रखने के लिए करते हैं। <clears throat> आप सभी जानते हैं कि जो गिलास होता है वो कठोर वस्तुओं से बना होता है, जैसे कांच का बना होता है, स्टील का बना होता है और अन्य धातुओं का बना होता है, प्लास्टिक का बना होता है। हम इसमें कोई भी द्रव रखें तो वह उसमें सुरक्षित रहता है। इसलिए हम गिलास को धातुओं से बनाते हैं, जिससे कि उसमें कोई भी तरल पदार्थ को रखने पर वह सुरक्षित रह सके। कपड़े के गिलास को बनाना असंभव है, क्योंकि कोई भी तरल द्रव हम इसमें भरेंगे तो वह तरल बाहर आ जाएगा। दिखावट, लकड़ी और धातुएँ। धातु में लोहा, तांबा और एल्युमिनियम और लकड़ी, इनके इनको समझें, इनके दिखावट को समझें, समझने का प्रयास करें। पदार्थ प्राय एक दूसरे से भिन्न दिखाई देते हैं। लकड़ी लोहे से बिल्कुल भिन्न दिखाई देती है। लोहा तांबे अथवा एल्युमिनियम से भिन्न दिखाई पड़ता है, परंतु फिर भी लोहे, तांबे तथा एल्युमिनियम में कुछ समानताएँ हो सकती हैं जो लकड़ी में नहीं पाई जाती। यानी तांबे, एल्युमिनियम और लोहा ये धातुएँ हैं, इनके गुण लकड़ी से भिन्न होते हैं। क्रियाकलाप तीन को देखें। क्रियाकलाप तीन में चमकीली जो शब्द दिखाई दे रही है, चमकीली यानी धातुओं में चमक, धातुओं में चमक पाई जाती है और कुछ धातुओं में चमक नहीं पाई जाती। जिन धातुओं में चमक पाई जाती है जैसे लोहा, तांबा, एल्युमिनियम, सोना, इनमें चमक पाई जाती है। प्रायः इन धातुओं में चमक होती है, इसलिए इसे द्युतिवान द्युतिवान धातुएँ कहते हैं। और कुछ धातुओं में चमक नहीं होती है, वे अपनी चमक खो देती हैं, उन्हें द्युतिहीन धातुएँ कहते हैं। वायु तथा नमी की अभिक्रिया के कारण ऐसा होता है। वायु की और नमी की क्रिया के कारण ये अपनी चमक खो देती हैं। आप ध्यान रखें कि ताजे कटे पृष्ठों पर ही द्युति दिखाई देती है, यानी जो ताजे कटे पृष्ठ होते हैं वही चमकीले होते हैं और वही द्युति दिखाई देने लायक होते हैं। कठोर की बात करें, जब हम एक पत्थर को अपनी हथेली में रखकर दबाने का प्रयास करें, संपीड़ित करना कठिन होता है, यानी दबाना कठिन होता है। जब पत्थर को दबाना कठिन होता है तो इससे पता चलता है कि वह पत्थर कठोर है। जब वह पत्थर कठोर है तो उसमें कठोरता के गुण होते हैं। सभी धातुओं में कठोरता के गुण होते हैं, लकड़ी में भी कठोरता के गुण होते हैं।
कोमल पदार्थ जिनको हम हथेली में रखें और हथेली में रखने पर दबाएँ तो वह दब जाता है, जैसे रुई और स्पंज। रुई और स्पंज में कोमलता के गुण होते हैं, तो जिनमें कठोरता के गुण होते हैं जैसे धातु और लकड़ी, और जिनमें कोमलता के गुण होते हैं जैसे रुई और स्पंज। विलय अथवा अविलय। विलय यानी एक बर्तन, एक गिलास पानी लेंगे, उसमें चीनी को घोलेंगे, एक चम्मच की सहायता से घोलेंगे। यदि चीनी उसमें घुल जाता है तो इसका अर्थ होता है कि चीनी पानी में विलय है। इसी प्रकार एक अन्य गिलास में पानी लेंगे और उसमें नमक घोलेंगे। नमक घोलने पर भी नमक घुल जाता है। इसका मतलब है कि नमक पानी में विलय है। अब एक गिलास अन्य दूसरे गिलास में फिर से पानी लेंगे। अब इस गिलास में बालू को घोलने का प्रयास करेंगे। घोलने के पश्चात कुछ समय पश्चात हम देखेंगे कि बालू पानी में नहीं घुलता है। इसका तात्पर्य है कि बालू पानी में अविलय है। इस तरह से ये दो जो शब्द हैं उनको मैं समझाने का प्रयास कर रहा हूँ, विलय अथवा अविलय। विलय यानी जिसमें मान लें पानी में चीनी घुल गया, जब पानी में चीनी घुल गया तो चीनी पानी में विलय है। बालू को पानी में घोलने पर नहीं घुलता है, इसका तात्पर्य, इसका अर्थ है कि बालू पानी में अविलय है। ठीक है ना बच्चों? अब ये दो गिलास दिख रहे हैं, इन गिलासों से आप आसानी से समझ सकते हैं। जो पानी में लुप्त हो जाता है वह विलय है, और जो पानी में लुप्त नहीं होता है वह अविलय है। जैसे यहाँ पे सारणी में आपको बता रहे हैं, इस सारणी में भी दो कॉलम हैं। पहले कॉलम में पदार्थ और दूसरे में जल में लुप्त हो जाता है और लुप्त नहीं होता है। जैसे इसमें बताया, नमक पानी में लुप्त हो जाता है इसलिए विलय है, चीनी पानी में लुप्त हो जाता है इसलिए विलय है, बालू पानी में विलय नहीं होता है, लुप्त नहीं होता है इसलिए अविलय है।
ऐसे ही चॉक पाउडर और लकड़ी का बुरादा है, इनको भी पानी में घोलने पर ये घुलते नहीं हैं, अर्थात ये दोनों अविलेय हैं। ठीक है ना बच्चों? आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.